नमस्कार मैं हूँ आपके साथ नैना और आप देख रहे हैं न्यूस 31 उत्राखन बागेश्वर के हर शरण सोनी ने कुमाउ मंडल की पावर लिफ्टिंग प्रतियोगिता में शांदार प्रदर्शन करते हुए एक स्वन और एक रजट पदक अपने नाम किया है इस दोरान उन्होंने 83 किलोग्राम भार वर्ग के बेंच प्रेस विधा में पहला और डेड लिफ्ट में दूसरा अस्थान हासिल किया वही उनके शांदार प्रदर्शन पर परिजनों और जिले के खेल प्रेमियों ने खुशी जता कर उन्हें शुपकाम नाय दी है बागेशुर के हर शरन सोडी ने कुमाओ मंडल की पावर लिफ्टिंग प्रतियोगिता में शांदार प्रदर्शन करते हुए एक स्वन और एक रजत पदक अपने नाम किया आपको बता दे कि उन्होंने 83 किलोग्राम भार वर्ग के बेंच प्रेस विधा में पहला और डेड लिफ्ट में दूसरा स्थान हासिल किया उसके बाद उनके शांदार प्रदर्शन पर परिजनों और जिले के खेल प्रेमियों ने खुशी जताई है जानकारे के मताबिक कुमाओ पावर लिफ्टिंग प्रतियोगिता का आयोजन रुद्धरपुर के बालिका बाल विध्या मंदिर जूनियर हाइ स्कूल जगतपुरा में 20 और 21 नवंबर को हुआ था जुनियर वर्ग के 54-83 किलोग्राम भार वर्ग में भागिदारी की आपको बता दे कि इस भाग वर्ग में कुमाओ के सभी जिलों से 12 खिलाड़ी उने भागिदारी की थी कि मुझे बहुत अच्छा लग रहा है मैं आगी की तैयारी मेरी यह है कि अभी शायद पीस दिसंबर को हरिद्वार में शायद नौर्थ इंडिया होने वाले हैं पावर लिफ्टिंग में तो मैं उसमें मतलब उसमें मैं जाओंगा खेले और अपना फूरा 100% देने की करूंगा ट्राइ करूंगा कि मेरा वहां पर भी मैडल आए पैरेंट्स का तो मिझे फुल सपोर्ट रहा इस चीज में मैंने इन से एक बार कहा बस इनोंने का ठीक है तुझे करने कर ले बाकी मेरी तैयारी अभी मैं पूरा अपना 100% दे रहा हूं जिम में और देखते हैं अब अब आगे क्या होगा है हमारे परवार पूरु से ही इस पोर्ट सी की तरह भमाय परवार का ज्यादा ध्यान ना है हमारे बड़े भाहिसाब ते माहिस कुमार सोनी वो फुटबॉल के बहुत अच्छे गोल की पड़ थे उसके बाद मेरा छोटा भाई किसन सोनी जो काशि पड़क भी जीता है इसने अब हम लोगों का रुजहान यह है कि हम अपने बच्चों को गेम्स के लिए फुल टाइम देते हैं और उमीद करते हैं कि यह हमारे सहर का नाम रोशन करें उत्राखंड का नाम रोशन करें यही हमारी कामना है उत्राखंड से जुड़ी तमाम खबरों को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें